ब्रेकिंग न्यूज़ दोस्तों, अभी अभी बिहार लोक सेवा आयोग जो पंद्रह नेहरू पथ बेली रोड पटना 8401 ने आवश्यक सूचना निकाला है कि विज्ञापन संख्या 26 बाई 2023 के अंतर्गत प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में अध्यापक के पद पर नियुक्त हे, नियुक्ति हेतु आयोजित लिखित वस्तुनिष्ठ प्रतियोगिता परीक्षा में सम्मिलित सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि वे दिनांक 1 अक्टूबर 2023 से दिनांक 10 अक्टूबर 2023 तक आयोग की वेबसाइट www.onlinebpsc.bihar.gov.in पर जाकर स्वयं के डैशबोर्ड में लॉगिन करके अपना ओएमआर शीट उत्तर पत्रक डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे साइन भी है तीस नौ दो हज़ार दस तेईस को जो है यह अभी अभी हाँ अभी तुरंत आपके पास ये सूचना आ रही है दोस्तों, मैं आपके पास पहुँचा रहा हूँ। ये अतुल प्रसाद जी का देखिए ट्वीट भी है। As assured T R E O M R answer sheets will be available from tomorrow. दोस्तों ध्यान रखिए, ब्रेकिंग न्यूज़ है दोस्तों। और ये देखिए न्यूज़ आ चुका है कि तीन अक्टूबर को रिजल्ट जारी होगा। स्टेट जो आप लोग बिहार में दिए थे, मिडिल का नाइन एट नाइन टेंथ वाला और इंटर तक का, उस सब का रिजल्ट जारी होगा तीन अक्टूबर को। ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते दोस्तों, ऐसे ही न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। दोस्तों यह स्टेट में चार लाख अट्ठाईस हज़ार अभ्यर्थी शामिल हुए थे। अब देखना यह है कि कितना प्रतिशत रिजल्ट बनता है और कितने लोग पास होते हैं। साथ ही साथ ये भी जानते रहिएगा कि तीन अक्टूबर को जो जारी होगा एस का रिजल्ट बिहार में, अब हर साल दो बार स्टेट की परीक्षा बी एस ई बी अध्यक्ष नंदकिशोर ने न्यूज़ एटीन से बातचीत में बताया कि अब स्टेट की हर साल दो बार परीक्षा होगी। ऐसे ही खबरों को तुरंत पाने के लिए इस चैनल से जुड़ जाइए दोस्तों। अब शिक्षा से संबंधित हर एक पहलू, हर एक खबर आपके पास स्वतः जाएगी। बस।